आज हम देखेंगे साधारण ब्याज से संबंधित मिथ्या धारणाएँ और साधारण गलती। मिथ्या धारणा एक, हजार रुपए का दस प्रतिशत वार्षिक दर से दस साल के लिए साधारण ब्याज यानी Simple Interest क्या होगा? वार्षिक दर दस प्रतिशत है, मतलब सौ पर वार्षिक ब्याज दस रुपए है, तो हजार पर वार्षिक ब्याज होगा हजार गुना दस बटे सौ बराबर सौ रुपए। इस विधि में बच्चे सिर्फ एक वर्ष का ब्याज प्राप्त करते हैं, वे सभी दस वर्षों का ब्याज प्राप्त करना भूल जाते हैं। इससे उन्हें गलत जवाब प्राप्त होता है ऑप्शन एक। सही उत्तर प्राप्त करने के लिए हमें एक वर्ष के ब्याज को कुल समय से गुणा कर कुल साधारण ब्याज प्राप्त करना होगा। चूंकि एक वर्ष में साधारण ब्याज सौ रुपए है, तो दस वर्ष का ब्याज होगा सौ रुपए गुणा दस बराबर हजार रुपए। इसी उदाहरण को अगर हम सूत्र के साथ हल करें तो ऐसी गलतियों से बचा जा सकता है। साधारण ब्याज का सूत्र है I बराबर पी आर टी बटे सौ। यहाँ I बराबर साधारण ब्याज है, P बराबर मूलधन है, R बराबर वार्षिक ऋण प्रतिशत है और T बराबर समय है। इसलिए I बराबर हजार रुपए गुणा दस गुणा दस बटे सौ बराबर हजार रुपए। इस तरह से ऑप्शन दो सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, रवि ने प्रकाश को तीन हजार पाँच सौ रुपए दो वर्ष के लिए बीस प्रतिशत वार्षिक दर से उधार दिए। पता कीजिए दो वर्ष के बाद प्रकाश को कितने रुपए रवि को लौटाने होंगे। यहाँ साधारण ब्याज होगा I बराबर पी आर टी बटे सौ बराबर तीन हजार पाँच सौ रुपए गुणा बीस गुणा दो बटे सौ बराबर एक हजार चार सौ रुपए। कई बार बच्चे सवाल में क्या पूछा है इस पर ध्यान ना देकर सिर्फ साधारण ब्याज प्राप्त करते हैं और दिए सवाल का जवाब देते हैं ऑप्शन एक। यह एक गलत जवाब है। यहाँ हमें पता करना है कि प्रकाश को कितने रुपए रवि को लौटाने होंगे, यानी कि हमें पता करना है कि मूलधन और ब्याज को मिलाकर कितनी धनराशि रवि को लौटानी होगी। चूंकि मूलधन धन ब्याज बराबर मिश्र धन, इसलिए हमें इस उदाहरण में मिश्र धन पता करना है। मिश्र धन बराबर मूलधन धन ब्याज बराबर तीन हजार पाँच सौ रुपए धन एक हजार चार सौ रुपए बराबर चार हजार नौ सौ रुपए। इसीलिए सही उत्तर है दो वर्ष के बाद प्रकाश रवि को चार हजार नौ सौ रुपए लौटाएगा। इसलिए सही जवाब है ऑप्शन दो।
मिथ्या धारणा तीन, रेखा के पापा ने साधारण ब्याज से पच्चीस हजार रुपए बैंक में जमा किए। यदि ब्याज की दर ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत होगी तो पंद्रह वर्षों के बाद खाते में कितना ब्याज जमा होगा? इस उदाहरण को हम साधारण ब्याज के सूत्र से हल करेंगे। यह साधारण ब्याज होगा I बराबर पी आर टी बटे सौ बराबर पच्चीस हजार रुपए गुना ग्यारह दशमलव पाँच गुना पंद्रह बटे सौ बराबर तैतालीस हजार एक सौ पच्चीस रुपए। यहाँ साधारण ब्याज मूलधन से ज्यादा है। कई बार विद्यार्थी समझ लेते हैं कि ब्याज मूलधन से ज्यादा नहीं हो सकता, इसलिए वे प्राप्त ब्याज से मूलधन को घटाने की कोशिश करते हैं। इससे उन्हें परिणाम प्राप्त होता है अठारह हजार एक सौ पच्चीस रुपए, जो कि एक गलत जवाब है, इसलिए ऑप्शन एक गलत है। चूंकि यहाँ ब्याज की दर और समय ज्यादा है, इसलिए ऐसी स्थिति में ब्याज मूलधन से ज्यादा हो सकता है, इसलिए सही जवाब है ऑप्शन दो। इन मिथ्या धारणाओं के साथ बच्चे एक साधारण गलती भी करते हैं। साधारण ब्याज प्राप्त करते समय वे महीनों में दिए समय को वर्षों में परिवर्तित करना भूल जाते हैं या नजरअंदाज कर देते हैं, जिससे उन्हें गलत साधारण ब्याज प्राप्त होता है। जैसे P बराबर पाँच हजार रुपए, T बराबर चौबीस महीने और R बराबर दस प्रतिशत प्रतिवर्ष दिया होगा तो वे महीनों में दिए समय को वर्षों में परिवर्तित नहीं करते, जिससे उन्हें गलत साधारण ब्याज प्राप्त होता है। चूँकि ब्याज की दर प्रतिवर्ष के लिए दी जाती है, इसलिए हमें दिए समय को वर्षों में परिवर्तित करना आवश्यक होता है। यहाँ हम 24 महीनों को 12 से विभाजित कर दो वर्षों के समय में परिवर्तित कर लेंगे। इसके उपयोग से हमें सही साधारण ब्याज प्राप्त होगा हजार रुपए। इसलिए साधारण ब्याज प्राप्त करते समय महीनों में दिए समय को वर्षों में परिवर्तित करना न भूलें। तो आज हमने देखी साधारण ब्याज से संबंधित मिथ्या धारणाएं और साधारण गलती।